सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube, Facebook channel Astroaaj में। मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं वार्षिक राशिफल साल 2024 मकर राशि यानी कैप्रिकॉर्न के लिए कैसा रहेगा, कैसी रहेगी धन की, स्वास्थ्य की, परिवार की स्थिति, पूरी डिटेल में चर्चा करेंगे। और एक नहीं, दो नहीं, आ, साल 2024 में मकर राशि के जीवन में 11 घटनाएं घटित होंगी, 11 भविष्यवाणियां घटित होंगी। सबसे पहले जितने भी मकर राशि वाले उनको नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। नव वर्ष आपके लिए मंगलमय हो, नव वर्ष में आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो। चलिए अब बात कर लेते हैं जो 11 भविष्यवाणियां साल 2024 के अंदर घटित होगी उसके बारे में। सबसे पहले हम वार्षिक कुंडली के ऊपर नजर डाल देते हैं। ये वार्षिक कुंडली है। द्वितीय भाव में शनि बैठे हैं, तृतीय भाव में वार्षिक कुंडली में आपके देखा जाए तो राहु बैठे हैं और चौथे में यानी केंद्र के अंदर हंस योग बना के बृहस्पति बैठे हैं। और ये जो बृहस्पति का प्रभाव है, कहा जाता है कि 1 लाख दोष को दूर करता है यदि केंद्र और त्रिकोण के अंदर बृहस्पति बैठे होते हैं तो सारी समस्याओं का समाधान स्वयं मात्र एक बृहस्पति दे देता है। तो यहाँ पर बृहस्पति का पोजीशन वार्षिक कुंडली में बहुत अच्छा है। चलिए इस डिटेल में चर्चा कर लेते हैं। मकर राशि के बारे में बात करें, जिसे इंग्लिश में कैप्रिकॉर्न कहा जाता है, भा चक्र की 10वीं राशि है, स्वामी इसके शनि है। अभी हाल फिलहाल में इनके ऊपर साढ़े साती भी चल रही है। बड़ा स्ट्रगल टाइम मकर राशि का करीबन करीबन 5 साल से चल रहा है। कभी स्वास्थ्य की प्रॉब्लम, धन की दिक्कत, विद्या में रुकावटें, बड़ी समस्या का समय चल रहा है। वैसे प्रियाएं देखा जाए तो मकर राशि वाले जो जातक होते हैं वो बहुत मेहनती व्यक्ति होते हैं, साथ ही साथ मेहनत से बिल्कुल नहीं कतराते। 12 घंटे काम करवा लो, 24 घंटे काम करवा लो, काम करने की लगन होती है जो इनको सफल बनाती है। साथ ही साथ मकर राशि वाले बड़े चुस्त दुरुस्त स्वभाव के होते हैं, यानी बड़े जोशीले स्वभाव के देखे जाते हैं। साथ ही साथ देखा जाए मकर राशि वाले जातक और जातिका आसानी से भाई किसी को मित्र नहीं बनाते, यानी कि सोच समझ के किसी को मित्र बनाते हैं, अपनी बातें आसानी से लोगों को नहीं बताते। जब बहुत ज्यादा संबंध बन जाते हैं, प्रगाढ़ हो जाते हैं, तब जाके ये अपने राज बताते हैं, वरना आसानी से मित्र नहीं बनाते। साथ ही साथ देखा जाए तो मकर राशि वाले जातक और जातिकाएं बहुत धार्मिक होते हैं, यानी कि मंदिर की दर्शन यानी तीर्थ यात्रा करना, धाम के दर्शन इनको बहुत अच्छे लगते हैं। मकर राशि वाले जातक और जातिका हंसमुख स्वभाव के होते हैं, रूठे हुए व्यक्ति को भी हंसा देते हैं, यानी धीर गंभीर होना इनको पसंद नहीं है, हंसमुख स्वभाव के होते हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो मकर राशि वाले 34 की उम्र के बाद ही अच्छी पोजीशन, अच्छे रुतबे में, या इनकी किस्मत 34 साल के बाद आ, काम करती है। 34 साल की उम्र के बाद स्थिति इनकी अच्छी होती है। चलिए साल 2024 के अंदर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले स्वास्थ्य के बारे में बात कर लेते हैं। तो वार्षिक राशि फल के अनुसार वार्षिक कुंडली में देखा जाए तो शनि बहुत बलवान है, इसलिए देखा जाए तो ये साल स्वास्थ्य के लिए, आपके लिए, खासकर मकर राशि के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। साल 2024 में आप अपने शरीर को फिट करने के लिए खूब पसीना बहाने वाले हैं, खूब योगा, जिम, एक्सरसाइज, वॉकिंग करने वाले हैं, यानी खूब पसीना बहाने वाले हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ साल 2024 में हड्डियों की प्रॉब्लम थोड़ी बहुत आपको रह सकती है, दांत दर्द की प्रॉब्लम, जोड़ों की दर्द की हल्की फुल्की प्रॉब्लम आपको रह सकती है। साथ ही साथ साढ़े साती का अंतिम चरण है जो हेल्थ के लिए थोड़ा अच्छा नहीं है, इसलिए ये, ये प्रॉब्लम रह रही है। साल वार्षिक कुंडली में सब कुछ बढ़िया है, यानी देखा जाए तो स्वास्थ्य आपका मिला जुला सा रहने वाला है। आर्थिक स्थिति के बारे में अगर बात करें तो द्वितीय भाव में भाई वार्षिक कुंडली में शनि देव बैठे हैं, इसलिए देखा जाए तो धन कमाने के के लिए आप बहुत मेहनत करने वाले हैं, अपने लोन को उतारने के लिए बड़े मेहनत करने वाले हैं। साथ ही साथ कामयाब होने के लिए नया कोई काम आप शुरू करने वाले हैं, ऑनलाइन वर्क करने वाले हैं, यानी एक्स्ट्रा इनकम बढ़ाने वाले हैं, ऐसा योग साल 2024 में मकर राशि का बन रहा है। यानी नौकरी के साथ में कुछ ना कुछ आप पार्ट टाइम कुछ ना कुछ शुरू करेंगे, जिससे कि साल 2024 के अंदर आपकी इनकम बढ़ जाएगी। हाँ, मेहनत बहुत ज्यादा है, यानी मेहनत और तो और सालों की तुलना में ज्यादा करने वाले हैं। एक तो शनि द्वितीय भाव में आपके बैठे हैं, साथ ही साथ 2024 का भी टोटल करेंगे तो 8 आता है, 8 अंक भी शनि का है। तृतीय घटना के बारे में बात करें तो तृतीय भाव में वार्षिक कुंडली में राहु महाराज बैठे हैं, तो थोड़ा सा साल 2024 थोड़ा सा भाई बहनों से आपके वाद विवाद बढ़ सकते हैं। देखा जाए तो भाई बहनों से मिसअंडरस्टैंडिंग बढ़ने वाला साल है, थोड़े गुस्से पे काबू रखिएगा, याद रखिएगा, नहीं तो विवाद ज्यादा बढ़ सकते हैं। साल 2024 में मकर राशि की अचानक विदेश यात्रा के भी योग मिलते हैं, यानी राहु तृतीय में एक अच्छा और एक बुरा रिजल्ट देगा।
साथ ही साथ चौथी घटना के बारे में बात करें तो पारिवारिक भाव में गुरु बैठे हैं, यानी कि गुरु यहाँ हंस योग बना रहे हैं। तो साल 2024 में आपके परिवार के अंदर कोई मांगलिक काम के योग बनते हैं, विवाह शादी के फैमिली मेंबर के रुके हुए काम बनेंगे, संतान का आगमन होगा, घर के अंदर कोई किलकारी गूंजेगी, छोटे बच्चे का आगमन होगा। साथ ही साथ परिवार के साथ में स्थान परिवर्तन, यानी ऊपर के फ्लोर से नीचे, नीचे के फ्लोर से ऊपर जा सकते हैं या आप स्थान का परिवर्तन कर सकते हैं। साथ ही साथ साल 2024 के अंदर आपका जमीन भूमि खरीदने का भी योग बनता है, यानी बृहस्पति काफी सारे आ, फैमिली से संबंधित, परिवार से संबंधित काम पूरे करने वाले हैं। बात कर लेते हैं संतान पक्ष की कि मकर राशि का संतान पक्ष कैसा रहेगा। तो संतान पक्ष में देखा जाए तो बुध और शुक्र की युति है, यानी साल 2024 संतान पक्ष या संतान सुख के लिए अच्छा बुरा दोनों तरीके का रहने वाला है। पहले हम मकर राशि की छोटी संतान के बारे में बात करें, यानी एक साल से लेकर और 18 साल जिनकी उम्र है उनमें देखा जाए तो साल 2024 में थोड़ा विद्या और करियर में एकाग्रचित्ता की कमी रह सकती है। बार बार कहना पड़ेगा पढ़ाई के लिए, नियम के लिए या करियर के लिए आपको बार बार बोलना पड़ेगा। साथ ही साथ ट्यूशन भी आपको बच्चों की लगानी पड़ेगी जिससे आपको परफॉर्मेंस अच्छा मिलेगा। साथ ही साथ देखा जाए तो छोटे भाई बहन होने के भी कहीं ना कहीं साल 2024 में योग बन रहे हैं, यानी मकर राशि के संतान अगर अकेली है तो कहीं ना कहीं भाई या बहन होने के योग बनते हैं। बड़ी संतान के बारे में बात करें जिनकी उम्र 18 से बड़ी है तो भाई साल 2024 के अंदर बड़ी संतान को हेल्थ के थोड़े इशू रह सकते हैं, नेत्र की प्रॉब्लम, कफ संबंधी प्रॉब्लम रह सकती है, ऐसा योग नजर आ रहा है। यानी बड़ी संतान की नजर की प्रॉब्लम रह सकती है, चश्मा लगाना पड़ सकता है। विद्या और करियर के लिए साल 2024 बहुत अच्छा परफॉर्मेंस वाला रहेगा। आपकी संतान की परफॉर्मेंस विद्या और करियर में बहुत अच्छी रहेगी। और बड़ी संतान का कहीं ना कहीं देखा जाए लव एंड अफेयर के, शादी के, संतान के योग भी साल 2024 में बनते हैं। यानी बड़ी संतान के लिए देखा जाए तो हेल्थ के लिए साल 2024 अच्छा नहीं है, करियर ग्रोथ के लिए और पर्सनल ग्रोथ के लिए ये साल अच्छा है। अब बात कर लेते हैं छठी घटना के बारे में, वो होगी मकर राशि के स्टूडेंट यानी विद्यार्थियों के बारे में। तो साल 2024 यानी शनि का साल है, टोटल करेंगे तो 8 नंबर आएगा, यानी ये साल स्टूडेंट का यादगार साल रहेगा, कभी नहीं भूल पाएंगे। करियर में, विद्या में, मन मा जो आ, म, मन माना रिजल्ट आपको मिलेगा, मन चाही सफलता साल 2024 में आपको मिलेगी। कड़ी मेहनत साल 2024 में स्टूडेंट को करनी है तो आपको बहुत बेस्ट रिजल्ट भी मिलेगा। साथ ही साथ साल 2024 में स्टूडेंट का वाहन का योग भी बनता है, यानी स्टूडेंट के लिए साल 2024 अच्छा है।
जी, मैं आपको पूछना चाहूँगा कि आप गुरुजी से तो बहुत समय पहले से जुड़े हैं, तो क्या कहता है आपका एक्सपीरियंस?
जी। जी। मेरा एक्सपीरियंस ये कहते हैं कि मतलब मैं काफ़ी भटकी हूँ, लेकिन जो राह मुझे मिली, मेरे बच्चों को सही मार्गदर्शन वो यहीं मिला और मतलब सही मेरी फैमिली चल रही है।
जी। सही मार्गदर्शन है। जी जी जी। जी। और गुरु जी की कृपा, गुरु जी का आशीर्वाद अच्छा रहा आपके ऊपर।
इनकी गुरु कृपा कहती हूँ और जो ईश्वर ने हमको ये राह दिखाई और जो इन पे कृपा हमारे लिए की, उसका शुक्रिया अदा।
जी। जी जी। चलो, अभी परेशान हो गए थे आप, गुरु जी थोड़ा मिल नहीं रहे थे तो।
नहीं मिल रहे थे तो मुझे ऐसे लगे शायद भगवान ही रूठ गया मुझसे।
अच्छा अच्छा। चलो हाँ हाँ।
तो आप मिले ना, इनका जैसे ही मेरे पास व्हाट्सएप में आया है तो मैं आपको बता नहीं सकती हूँ, रात मेरी कट गई है, मैंने चार बार फ़ोन कर दिया कितने बजे पहुँच जाऊँ।
जी। ओके। अच्छा अच्छा। चलो बहुत बढ़िया, माता रानी आपकी सारी मनोकामना पूर्ण करे और गुरु जी का आशीर्वाद हमेशा बना रहे।
तो बस बस यही इनका भी आशीर्वाद है मेरे बच्चों पर है। बस साथ नहीं छूटना चाहिए जब तक है।
जय माता।
अब बात कर लेते हैं सातवीं घटना के बारे में। तो सातवीं घटना का संबंध नौकरी वालों से जो जॉब करते हैं, तो मकर राशि का अगर नौकरी का क्षेत्र देखा जाए, बुध और शुक्र दोनों एक साथ बैठे हैं, कहीं ना कहीं साल 2024 में नौकरी में बड़ा परिवर्तन आएगा, यानी बहुत बड़ा चेंज आने वाला है। खासकर फरवरी 2024 से अक्टूबर 2024 के बीच में देखा जाए तो नौकरी के अंदर नई जॉब का आपको ऑफर आ सकता है, बड़ा प्रोजेक्ट आपको काम का मिल सकता है, या नौकरी के साथ में आप कोई ऑनलाइन कोई इनकम के स्रोत बना सकते हैं, या एक्स्ट्रा इनकम के स्रोत आपके बनेंगे, या पार्ट टाइम बिजनेस आप करेंगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो नौकरी के अंदर फरवरी के बाद से लेकर और अक्टूबर में बड़ा चेंज आ रहा है, डबल इनकम आपको प्राप्त होगी। इसी प्रकार से देखा जाए तो आठवीं घटना के बारे में बात करें तो वो होगी आपके दाम्पत्य जीवन में। तो दाम्पत्य जीवन के में अगर मकर राशि का देखा जाए, साल 2024 के अंदर तीन महीनों को छोड़ के बाकी नौ महीने आपके लिए सर्व सर्वश्रेष्ठ है। सब बस, साथ ही साथ देखा जाए तो पति पत्नी हो या प्रेमी प्रेमिका हो, उनका देखा जाए तो पानी की यात्रा या क्रूज में जाने की यात्रा का योग भी साल 2024 में बनता है। सबसे पहले हम लव कपल यानी मकर राशि के प्रेमी प्रेमिका के बारे में बात करें तो ये जो साल है कुछ ऐसी परेशानी आपके पार्टनर के साथ में होगी कि आपके संबंध और गहते गहरे बनते चले जाएंगे, एक दूसरे पे आप दोनों को विश्वास होगा। कुछ ऐसी टेंशनें होंगी कि आप दोनों आपस में और करीब आ जाएंगे और पारिवारिक स्तर से भी आपका संबंध और गहरा हो जाएगा, ऐसा योग नजर आ रहा है। करियर में देखा जाए तो पार्टनर की अच्छी ग्रोथ साल 2024 में लिखी है। साथ ही साथ जैसा मैंने कहा कि पानी की, समुद्र की यात्रा, समुद्री जहाज की यात्रा भी साल 2024 में लिखी है। तो प्रेमी प्रेमिका लव कपल का 2024 वंडरफुल रहने वाला है। बात करें आप मकर राशि के पति पत्नी, हस्बैंड वाइफ की, तो साल 2024 पति पत्नी के रिलेशन के लिए भी काफी बेहतर रहने वाला है। आपके पुराने मतभेद दूर होने वाले हैं, जिस व्यक्ति के कारण मतभेद हो रहे थे वो भी दूर होने वाला है, यानी वो विघ्न भी दूर होने वाला है साल 2024 में। साल 2024 में पार्टनर को सोना चांदी कोई गिफ्ट करने वाला है, हो सकता है आप ही कर दें। साथ ही साथ रिलेशन बहुत अच्छा रहेगा। साथ ही साथ आपका पार्टनर नौकरी छोड़ के नया काम करने वाला ऐसा योग नजर आ रहा है, यानी नए काम में आपके पार्टनर का इंटरेस्ट होगा और साल 2024 में कुछ नया काम आपका पार्टनर करने वाला है। तो कुल मिला के पति पत्नी और प्रेमी प्रेमिका वंडरफुल साल 2024 रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं मकर राशि के व्यापारी जो दुकान फैक्ट्री चलाते हैं, अपना काम करते हैं, तो देखा जाए तो लाभ भाव में बुध और शुक्र की युति वार्षिक कुंडली में बैठी है। तो साल 2024 में देखा जाए काम में बड़ी वृद्धि के योग नजर आ रहे हैं, बड़ी डील आपको मिलेगी, यानी लाखों करोड़ों का आपका टर्नओवर हो सकता है। टर्नओवर के बारे में बात की है तो लाखों करोड़ों का आपका टर्नओवर हो सकता है, लाखों करोड़ों की आपको डील मिल सकती है। खासकर आपको गुड न्यूज, जनवरी से ही आपको कोई व्यापार से संबंधित बड़ी खुशखबरी, नया काम, नया कॉन्ट्रैक्ट आपको मिल सकता है। यानी साल 2024 व्यापारियों के लिए, अपने काम करने वालों के लिए बहुत अच्छा है। अगस्त के बाद देखा जाए तो दूसरा किसी प्रोडक्ट में या दूसरे काम में भी आप हाथ आजमा सकते हैं या दूसरे शहर में भी अपनी फ्रेंचाइजी खोल सकते हैं। तो कुल मिला के व्यापारियों के लिए, खासकर मकर राशि वालों के व्यापारियों के लिए साल 2024 वंडरफुल है। दसवीं घटना के बारे में बात करें तो लाभ भाव में बुध और शुक्र दोनों ही वार्षिक कुंडली में बैठे हैं, यानी कि साल 2024 के अंदर डबल इनकम के आपके योग है। चाहे आप बिजनेस करते हैं, चाहे आप नौकरी करते हैं, भाई कहीं ना कहीं से आपकी डबल इनकम के योग नजर आ रहे हैं। काम के अलावा शेयर, रेंटिंग या एक्स्ट्रा इनकम या एक्स्ट्रा वर्क या पार्ट टाइम कोई काम आप कर लेंगे या पार्ट टाइम आप कोई इन्वेस्टमेंट कहीं पर कर देंगे, वहां से आपके पास साल 2024 के अंदर इनकम आएगी, यानी इनकम के मामले में डबल इनकम वाला साल रहेगा। ग्यारहवीं घटना के बारे में बात करें तो सूर्य और मंगल मकर राशि के बारहवें भाव में बैठे हैं वार्षिक कुंडली में, यानी साल 2024 में प्रॉपर्टी खरीदने के, प्रॉपर्टी के रेनोवेशन के, प्रॉपर्टी को ऊपर फ्लोर बनाने के, यानी प्रॉपर्टी निर्माण के आपके योग बनते हैं। तो ये 11 घटनाएं मकर राशि के जीवन में साल 2024 में घटित हो रही है। इस कार्यक्रम में मित्रों बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, जय माता दी।
मैं कनाडा से हूँ। मैं बहुत ज़्यादा दुखी थी। मेरे हस्बैंड का काम बहुत ज़्यादा नीचे आ गया था।
मैं इतनी परेशान हुई, उसी दिन ही मैंने गुरुजी का प्रोग्राम देखा, तुरंत फ़ोन लगाया, उनको अपनी सारी समस्या अपने पति के नुकसान के बारे में बताया। उन्होंने फ़ोन पे मुझे सजेस्ट किया कि आप ऐसे करिए कि एक दो अंगूठी ये धारण कीजिए और एक ये लॉकेट दिया उन्होंने मुझे। इससे मैंने धारण करने के साथ ही मेरे को इतना फ़ायदा हुआ, मेरे पति का काम दिन दुगनी रात चौगनी आगे बढ़ता ही गया, बढ़ता ही गया। और मैं गुरुजी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ।